Gujarat के Bilimora और Waghai को जोड़ने वाली 108 साल पुरानी narrow-gauge railway लाइन पर फिर से ट्रेन दौड़ने लगेगी। वेस्टर्न Railway के तहत आने वाली इस Railway लाइन पर ट्रेनों की आवाजाही बंद करने की घोषणा पिछले साल यानी वर्ष 2020 में की गई थी, लेकिन इस फैसले को पलटते हुए भारतीय रेलवे ने तय किया है कि अब इस लाइन को हेरिटेज सेक्शन के तौर पर बनाए रखा जाएगा और 4 सितंबर से इस हेरिटेज लाइन पर नई तरह के AC टूरिस्ट कोच वाली ट्रेन चलाई जा रही है। यह Railway लाइन जंगलों से होकर गुजरती है और सापुतारा हिल रेंज को जोड़ती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो ट्रेन चलाई जा रही है उसका एसी कोच कैसा होगा और इसमें किस तरीके की बैठने की व्यवस्था होगी। इसमें बड़ी-बड़ी खिड़कियां हैं जिससे आप बाहर का नज़ारा देख सकेंगे। साथ ही साथ इसमें सीमित सीटें हैं, यानी 15 रेल यात्री ही इस कोच में सफर कर सकेंगे, क्योंकि 4 टन की क्षमता वाले इसमें एयर कंडीशन सिस्टम लगे हुए हैं। कोच में बैठने के लिए खास आरामदायक सीटें हैं जिनके सामने स्नैक टेबल्स लगी हुई हैं। और इस नैरो गेज लाइन के बारे में अगर हम आपको बताएं तो ये 108 साल पुरानी है और Billimora Waghai narrow gauge line कभी गायकवाड़ बड़ौदा स्टेट Railway का हिस्सा हुआ करती थी, बाद में वेस्टर्न Railway में सम्मिलित कर दी गई। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से AC टूरिस्ट कोच जो नया नया है इसको 4 सितंबर से चलाया जाएगा। और ये ट्रेन अगर हम इसके बारे में बताएं तो भारतीय रेलवे जो ट्रेन चलाने जा रही है उस ट्रेन का नंबर होगा 09501 और साथ ही साथ इसको Bilimora Waghai स्पेशल ट्रेन बोला जाएगा। और ये ट्रेन 4 सितंबर से चलने लगेगी। यह ट्रेन Bilimora से हर दिन सुबह दस बजकर बीस मिनट पर चलेगी और Waghai दोपहर एक बजकर बीस मिनट पर पहुंच जाएगी। इसी के साथ वापसी में यह ट्रेन Waghai से दोपहर 2:30 पर चलेगी और Bilimora शाम को पाँच बजकर पैंतीस मिनट पर पहुंच जाएगी। हम आपको बता दें, ये रेल सेक्शन जिस इलाके से होकर जाता है वो इलाका ट्राइबल बेल्ट कहा जाता है, Dang का इलाका है और वहाँ पर कई ट्राइब्स रहती हैं। साथ ही साथ ये Railway लाइन जंगली इलाके से होके होते हुए जाती है, यानी जंगल देखने को मिलेंगे आपको, तरह तरह के इसमें झरने देखने को मिल सकते हैं। साथ ही साथ सापुतारा रेंज की अगर हम बात करें तो वहाँ पर कई ऐसी जगहें हैं जो काफ़ी फेमस हैं। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि नैरो गेज लाइन को हेरिटेज लाइन के तौर पर चलाया जाएगा और इसमें खास तरीके की टूरिस्ट ट्रेनें चलेंगी और 4 सितंबर से ये लाइन दोबारा फिर से शुरू की जा रही है, यानी टूरिस्ट के लिए खास अट्रैक्शन होगी ये Railway लाइन।